चीन्टी और कबूतर की कहानी एक बार कड़क्ती गर्मियों में एक चीन्टी को बहुत प्यास लगी हुई थी. वो पानी की तलाश में एक नदी किनारे पहुच गई. नदी में पानी पीने के लिए वो एक छोटी सी चट्टान पर चड़ गई और वहाँ पर वो फिसल गई और फिसलते हुए नदी में जागिरी. पानी का वहाव ज्यादा तेज होने से वो नदी में बहने लगी. पास ही में एक पेर पर कबूतर बैठा हुआ था. उसने चीन्टी को नदी में गिरते हुए देख लिया. कबूतर ने जल्दी से एक पत्ता तोड़ा और नदी में चीन्टी के पास फेंक दिया और चीन्टी उस पर चड़ गई. कुछ देर बाद चीन्टी किनारे लगी और वह पत्ते से उतर कर सूखी जमी पर आ गई. उसने पेड की तरफ देख और कबूतर को धन्यबाद दिया. शाम को उसी दिन एक शिकारी जाल लेके कबूतर को पकड़ने आया. कबूतर पेड़ पर आराम कर रहा था और उसको शिकारी के आने का कुई अंदाजा नहीं था. चीन्टी ने शिकारी को देख लिया और जल्दी से पास जाके उसके पॉंप पर जोर से काटा. चींटी के काटने पर शिकारी की चीख निकल गई और कबूतर जाग गया और उड़ गया नैतिक शिक्षा कर भला हो भला अगर आप अच्छा करोगे तो आपके साथ भी अच्छा होगा